हे गाईज तो सब्सक्राइब आपका हाई टेक के कौन है वीडियो में दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे कौन से भी सेलिबिटी एक्टर के फेस अपने फेस पर लगा सकते हैं दोस्तो मिमिक्री आर्टिस्ट के लिए बहुत इंपोर्टन चीज़ है यह जहांपर वो यूज में लाते हैं दुसरे एक्टर के फेस और उनकी मिमिक्री करते हैं दोस्तो आप सेलिबिटी एक्टर के ही नहीं अपने पापा मम्मी या चाचा चाची जिसका भी लगाना हो वो सेलिबिटी से लेकर यूटूबर से लेकर टिक्टॉकर से लेकर जिसका फेस लगाना हो उसका फेस लगा सकते हो तो दोस्तो वीडियो को बिलकुल भी skip ना करिएगा वीडियो को शुरू से last दिखेगा तभी आपको समझेगा यह कैसे किया जाता है तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं कैसे लगाया जाएं actors, celebrities या किसी का भी face अपने face पर तो सबसे फिर तो आपको आना है अपने snapchat पर snapchat पर आकर फिर आपको सर्च करना है उस celebrity का face filter जिसका आपको लगाना है जैसे कि मैंने अभी सर्च किया सलमान खान इसका तो मुझे face filter मिल गया जहाँ पर यहाँ पर आपको यह face filter मिल जाता है आसनी से मिल जाता है सर्च करते ही यहाँ पर मैंने लिखा मोधी तो मोधी जी का फेस फिल्टर यहाँ पर बना हुआ जहाँ पर आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो मोधी जी का फेस फिल्टर भी आपको मिल जाता है तो यहाँ पर अगर आप सर्च करते हो धर्मिंदर धर्मिंदर का फेस फिल्टर यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा तो दोस्तो जो फेस फिल्टर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है वो फेस फिल्टर आप आराम से लगा सकते हो जहाँ पर आप देख सकते हो यह जो फेस फिल्टर है यहाँ पर धर्मिंदर का फोटो है तो यहाँ पर मैं धर्मिंदर का फेस फि तो यह जो face filter है वो images से face उठाके आपके face पर लगा देता है तो यहाँ पर अगर आप click करोगे और आपके phone में जितने भी images होंगे उनका जो face है वो detect करेगा वो detect करके फिर आपके सामने उसका face लिखके आजाएगा जैसी कि आप देखसकते हैं यहाँ पर वरुन्धवन का face आ चुका है फिर यहाँ पर मैंने कारति करियन उसके बाद शद्धा कपूर तो इसके बाद फिर शारुक खान जैसी कि आप देखसकते हैं आसानी से कारत के में धर्मिंदर का है तो इस तरीके से आपने अपने face पर face filter ला सकते हो और दोस्तों यह जो face है आपको save करना होगा तो आप UC browser या कुन सी भी एक ब्राउजर से save कर सकते हो जहां पर आपको उस face को एक बार ऐसा screenshot लेना होगा तो easily अपना यह जो आपका Snapchat है उसे detect कर लेगा तो इससे मैं अभी screenshot लेता हूँ जैसे के आपने देखा screenshot लिया आप मैं Snapchat पर गया और यहाँ पर वरुन धहुन का दो बार face आगया क्योंकि मैंने यहाँ पर दो बार यह लिया screenshot लिया तो इस तरीके से आप अपने जो Snapchat पर किसी भी actors का face ला सकते हो आपको क्या करना है आपको जाना है सिर्फ search पर जाकर आपको लिखना है face swap और face swap लिखोगे तो आपके सामने अपर साइड में face swap का एक filter आ जाएगा वहां से आप यह ले सकते हो और उसके बाद आप कभी भी अगर अपना Snapchat on करते हो और यहाँ पर क्लिक करते हो तो यह जो face swap है आपके इसमें हमेशा के लिए सेव हो जाएगा तो इस तरीके से आप अपने Snapchat पर यह face swap फिल्टर पा सकते हो और कौन से भी actors का face लगा सकते हो तो दोस्तो आशा करते हो आप कोई वीडियो अच्छी लगे होगी वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक करें नए तो इस चान को सब्सक्राइब करें और दोस्तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई